हमारे प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, उनके मार्गदर्शन में माननीय वित्त मंत्री जी ने जो बजट प्रस्तुत किया है वो आत्मनिर्भर भारत का बजट है। कोरोना काल में एक नई दिशा और एक नई दृष्टि देश के विकास और जनकल्याण की इस बजट में दी गई है। ये क्रांतिकारी बजट है, ऐतिहासिक बजट है, भारत की समृद्धि और विकास का बजट है, जिसमें समाज के सब वर्गों का ध्यान रखा गया है। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया का बजट है। प्रधानमंत्री आपदा को अवसर में बदलना जानते हैं। मैं मानता हूं कि कोरोना काल में आपदा को अवसर में बदलने का ये बजट है। अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था को ट्रांसफॉर्म करने वाला मानवीय बजट। इसके छह प्रमुख स्तंभ हैं, उनके विस्तार में मैं नहीं जा रहा। और कुल मिला के इन परिस्थितियों में चौंतीस लाख अस्सी हजार करोड़ रुपए का बजट प्रस्तुत किया गया है। आत्मनिर्भर भारत बनाने की दृढ़ इच्छा शक्ति का इसमें समावेश है और विशेषकर समाज का चाहे गरीब वर्ग हो, किसान हो, महिला सशक्तिकरण हो या नौजवानों को रोजगार के नए अवसर देने का सवाल हो, आर्थिक गतिविधियां बढ़ा के रोजगार के सृजन का प्रयास करना और कोरोना जैसे संकट से जूझने के लिए और उसको समाप्त करने के लिए प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना जैसी योजना इसमें प्रारंभ की गई है। चौंसठ हजार करोड़ रुपया उसमें रखे गए और कोरोना वैक्सीन के लिए भी पैंतीस हजार करोड़ रुपए का प्रावधान है। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखें तो दो लाख तेईस हजार आठ सौ छियालीस करोड़ रुपए का प्रावधान इसमें किया गया है, एक सौ सैंतीस प्रतिशत ज्यादा।
अधोसंरचना विकास के लिए पाँच लाख फाइव पॉइंट फाइव पाँच लाख पचास हजार करोड़ रुपए। उसके विस्तार में मैं अभी नहीं जा रहा, लेकिन पूंजीगत व्यय से तेजी से आर्थिक गतिविधियां बढ़ेंगी और रोजगार के नए अवसरों का सृजन होगा। एक जो नई कल्पना है इसमें नया वित्तीय विकास संस्थान का गठन, इससे पूंजीगत योजनाओं के लिए दीर्घकालीन ऋणों की व्यवस्था हो सकेगी। सात नए टेक्सटाइल पार्क, आप जानते हैं कि रोजगार के सबसे ज्यादा अवसर टेक्सटाइल के सेक्टर में सृजित होते हैं। इटारसी से विजयवाड़ा तक मालवाहक ट्रैक, और राज्यों को भी सकल घरेलू उत्पाद का चार प्रतिशत तक उधार की सीमा बढ़ाई गई है। तो ये राज्य भी जब ज़्यादा पैसा डालेंगे इंफ्रा में तो यहाँ भी न केवल अर्थव्यवस्था को गति मिलेगी बल्कि आर्थिक गतिविधियों के गतिविधियों के तेज होने से रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। अकेले मध्य प्रदेश में इससे लगभग तेरह हजार करोड़ रुपए के अतिरिक्त पूंजीगत कार्य हम प्रारंभ कर सकेंगे। उज्ज्वला योजना के अंतर्गत एक करोड़ नए परिवारों को, बहनों को सम्मिलित किया जाएगा। मध्य प्रदेश में सीधे सीधे आठ लाख नए गैस कनेक्शन हमारी माता बहनों को मिलेंगे। फिर पचहत्तरवीं सालगिरह पर आज़ादी के पचहत्तर वर्ष से अधिक उम्र के वरिष्ठ नागरिकों को आयकर आयकर रिटर्न भरने से छूट दी गई है। ये बुजुर्गों को वरदान होगा।